हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं income tax. Income tax के अंदर अभी हमारा चैप्टर चल रहा है income from salaries. Income from salaries के अंदर हमने अलाउंसेस कर लिए थे और Perquisites स्टार्ट किए थे। Perquisites के अंदर हमने rent free accommodation and car facility वाला Perquisite कर लिया था। आज के लेक्चर के अंदर आगे के जितने भी Perquisites अनुलाभ बचे हुए हैं उन सबको मैं कराने वाला हूं वन बाय वन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आता है डोमेस्टिक सर्वेंट। अगर एम्प्लॉयर, थोड़ा जल्दी जल्दी करेंगे, ये थर्ड नंबर हो गया आपका, क्योंकि आज मैं सारे ही करवा दूंगा आपको। डोमेस्टिक सर्वेंट यानी कि नौकर की सुविधा, ठीक है। अगर एम्प्लॉयर यानी कि आपकी कंपनी, आपका बॉस आपके लिए क्या करता है, डोमेस्टिक सर्वेंट, डोमेस्टिक मतलब घरेलू, आपके घर के लिए, घर पे काम करने के लिए कोई सर्वेंट की फैसिलिटी अवेलेबल करवाता है, तो उस केस में Perquisite की वैल्यू क्या होगी। इसमें कोई जैसे चौकीदार हो सकता है, माली हो सकता है, निजी अटेंडेंस हो सकता है, ठीक है, निजी सहायक जिसको बोलते हैं। तो उस केस में Perquisite की वैल्यू क्यों होगी, क्या होगी, तो उसमें आपको क्या करना है, सिंपली देखना है कि जो एम्प्लॉयर है वो कितना पे कर रहा है, है ना। Amount paid to servant by employer, employer ने उस सर्वेंट को आपके यहाँ काम करने के बदले में कितने रुपए दिए, वो रुपए ले लो, ठीक है। मान लेते हैं फॉर एग्जाम्पल के लिए कुछ भी अमाउंट ले सकते हो, एक लाख दो लाख, उसमें से लेस कर दो, money received by employer from employee, ठीक है। मान लेते हैं एक लाख रुपए, एक लाख तो ज़्यादा हो जाएगा, चलो बीस हजार रुपए, बीस हजार रुपए सर्वेंट को दिए किसने, एम्प्लॉयर ने दिए, कंपनी ने दिए। बट बीस हजार देने के बाद में कंपनी ने एम्प्लॉय को बोला भैया बीस हजार दिए हैं लेकिन इतना मेरे बस की बात नहीं है, ऐसा करो कुछ तुम मुझे दो। तो एम्प्लॉय से वापस वसूल भी किए एम्प्लॉयर ने, कितने वसूल किए, मान लेते हैं आठ हजार रुपये वसूल किए। तो इसका मतलब Perquisite की वैल्यू कितनी हो गई, बारह हजार रुपये। ये फैसिलिटी की वैल्यू हो गई। अच्छा, अगर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय से उसके बदले में कुछ वसूल नहीं करता तो जीरो, पूरे के पूरे बीस हजार रुपये Perquisite की वैल्यू हो जाती और वो जाके आपकी Income from salary में ऐड हो जाएगा और उसके ऊपर फिर टैक्स लगेगा। ओके, फिर बताता है हमारा फोर्थ नंबर। फोर्थ नंबर कैसे, क्योंकि फर्स्ट था रेंट फ्री एकोमोडेशन, सेकंड था कार Perquisite वाला, कार फैसिलिटी वाला, थर्ड नंबर डोमेस्टिक सर्वेंट और फोर्थ नंबर मैं बताता हूं आपको, अगर एम्प्लॉयर आपको प्रोवाइड कराता है गैस की सुविधा, गैस मतलब घर पे जो घरेलू गैस यूज होता है वो, इलेक्ट्रिसिटी सिलेंडर प्रोवाइड कराता है मतलब आपको इलेक्ट्रिसिटी, आजकल तो पाइपलाइन से भी आता है, इलेक्ट्रिसिटी अगर आपको प्रोवाइड करा रहा है, या फिर वाटर सप्लाई, वाटर सप्लाई की फैसिलिटी भी कौन दे रहा है? आपका एम्प्लॉयर दे रहा है, है ना। ऐसा बड़ी बड़ी कंपनी में होता है, है ना, जहां पर काम का बंदा होता है ना एम्प्लॉय, वो कंपनियां फिर उसको सारी फैसिलिटी प्रोवाइड करा देती है, ट्रांसपोर्टेशन की, कार की, रेंट की, देख रहे हो यहाँ पर डोमेस्टिक सर्वेंट की, गैस की, इलेक्ट्रिसिटी की, वाटर की, और भी अभी बहुत सारी आएगी। मतलब इतना कुछ प्रोवाइड किया जाता है तभी तो income tax के अंदर है, वरना क्यों होता? टाइम पास थोड़ी कर रहे हैं यहाँ पर। तो टैलेंट होना चाहिए आपके अंदर, स्किल होनी चाहिए, फिर बड़ी बड़ी कंपनी आपके लिए सब कुछ करने के लिए तैयार रहती है। तो इस केस में हमें ये देखना पड़ेगा कि ये जो गैस प्रोवाइड करा रही है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करा रही है, वाटर प्रोवाइड करा रही है फैसिलिटी, कौन? का एम्प्लॉयर या कोई कंपनी। तो देखना पड़ेगा ये इन तीनों प्रोवाइड जो करा रही है, एम्प्लॉयर जो प्रोवाइड करा रहा है, बॉस प्रोवाइड करा रहा है, वो कहां से प्रोवाइड करा रहा है? किसी अदर कंपनी से, any other, from any other company, समझना कैसे, एनी अदर कंपनी या फिर फ्रॉम ओन कंपनी, खुद की कंपनी से। अच्छा, खुद की कंपनी से कैसे? मान लेते हैं कोई कंपनी जैसे है आपका इंडियन ऑयल, है ना, या एचपी हिंदुस्तान पेट्रोलियम कंपनी क्या काम करती है? कंपनी का मेन काम ही क्या है? सिलेंडर का, गैस का। या कोई इलेक्ट्रिसिटी कंपनी है या कोई वाटर सप्लाई कंपनी है, तो वो क्या करेगी? वो अपने एम्प्लॉय को फैसिलिटी दे सकती है कि अपना काम यही है, चलो। तो उस केस में जो Perquisite की वैल्यू होगी वो होगी प्रोडक्शन कॉस्ट पर यूनिट, उत्पादन लागत पर यूनिट जो हमसे चार्ज किया जाता है आम पब्लिक से, वो नहीं, प्रोडक्शन कॉस्ट पर यूनिट आप बोल सकते हैं, जितनी कॉस्ट आ रही है उसकी पर यूनिट, वो फैसिलिटी माना जाएगा, उससे Perquisite माना जाएगा, सुविधा माना जाएगा, अनुलाभ माना जाएगा। और अगर एनी अदर कंपनी से कर रही है तो actual cost bear by company, actual में कंपनी उसका कितना पे कर रही है गैस का, इलेक्ट्रिसिटी का, वाटर का, जितना पे कर रही है वो Perquisite की वैल्यू होगी, उसमें से अगर एम्प्लॉय से कुछ वसूल हो रही है तो इसी तरीके से क्या हो जाएगा, लेस, अदरवाइज नहीं होगा। तो ये हो गए दो पॉइंट। चलिए, आपको अगर ये लिखने हैं तो आप फटाफट से इसको लिख सकते हैं, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, वीडियो पॉज करके भी लिख सकते हैं। ओके, एंड तक जुड़े रहे, जुड़े रहना, कुछ चीज़ें भी आपको बहुत अच्छे से मैं बताऊंगा यहाँ पर, ठीक है, जो आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी, है ना, आपकी हेल्प हम पूरी तरीके से करेंगे। नेक्स्ट आता है education facility, point number fifth, education facility.
इस केस में ये देखना पड़ेगा कि एजुकेशन फैसिलिटी किसको दी जा रही है, किसको मतलब एम्प्लॉय को या उसके फैमिली मेंबर को। यस, ये देखना पड़ेगा। अगर आप एजुकेशन फैसिलिटी एम्प्लॉय को दे रहे हो, एम्प्लॉय को मतलब क्या दे रहे हो आप, कोई ट्रेनिंग दे रहे हो, ठीक है, या कोई स्किल सिखा रहे हो ताकि आपके बिजनेस में वो चीज़ें काम आए, क्योंकि एम्प्लॉय आपके यहाँ काम करता है, तो यहाँ पर परक्यूजिट की वैल्यू क्या मानी जाएगी, निल, जीरो, ठीक है, कोई अनुलाभ नहीं माना जाएगा, परक्यूजिट में नहीं माना जाएगा, टैक्सेबल नहीं है, नॉट टैक्सेबल भी लिख सकते हो। लेकिन अगर फैमिली के मेंबर को दे रहे हो आप, तो फैमिली मेंबर में कौन से मेंबर, कौन से मेंबर मतलब दो तरीके मेंबर हो सकते हैं, एक तो बच्चे उसके, किसके, एम्प्लॉय के, या फिर इनके अलावा अदर फैमिली मेंबर। अगर बेटा बच्चे हैं तो उस केस में एग्जम्प्ट है अप टू रुपीज वन थाउजेंड, एक हजार रुपए तक एग्जम्प्ट है पर चाइल्ड, एक हजार रुपए तक क्या है, एग्जम्प्ट है, ठीक है, <coughs> प्रति माह पर बच्चा, पर मंथ है, one thousand rupees per month per child, यानी कि एक बच्चे पर एक हजार रुपए अगर दे रहा है एम्प्लॉयर कंपनी बच्चों की एजुकेशन फैसिलिटी के लिए, एम्प्लॉय की, कर्मचारी के बच्चों की एजुकेशन की फैसिलिटी के लिए एक हज़ार रुपये पर मंथ दे रहा है, तो बारह महीने के बारह हज़ार रुपये के एक बच्चे के, मान लेते हैं एक ही बच्चा है तो एक हज़ार रुपये उसको पर मंथ देने हैं, बारह हज़ार रुपये कम से कम मिल सकते हैं। इतना बारह हज़ार रुपये तक मिलते हैं तो क्या है, एग्जम्प्ट। अगर बारह हज़ार से ज़्यादा मिलेंगे तो मान लेते हैं एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को पूरे साल के एक बच्चे के ऊपर पर मंथ दो हज़ार रुपये दे दिए, तो कितने हो गए, चौबीस हज़ार रुपये। तो इस केस में टैक्सेबल कितना होगा? अभी तक क्या होता था, जो एग्जम्प्ट होता था वो होता ही होता था, बट इस केस में एक केस स्टडी आ चुकी है, उसके बारे में मैं, मैं आपको बता देता हूँ। CIT versus director of Delhi public school, या डीपीएस लिख दो, दिल्ली पब्लिक स्कूल। इस केस में एक केस स्टडी आ चुकी है, उसके अंदर क्या बोला गया है कि एक हजार रुपए तक तो एग्जम्प्ट है पर मंथ अगर दिया जाता है, एक हजार रुपए से थोड़ा सा भी ज्यादा हो गया तो फुली टैक्सेबल, फिर वो एग्जम्पशन एक हजार रुपए वाली नहीं मिलेगी। अलाउंसेस वगैरह हमने करे थे, उसके अंदर क्या था, जैसे टू हंड्रेड रुपीज पर बच्चे को एग्जम्प्ट होता था अलाउंस, तो अगर तीन सौ दे दिया है तो सौ टैक्सेबल होता था, दो सौ तो एग्जम्प्ट ही रहता था। यहां पर क्या है, अगर मान लेते हैं एक हजार की जगह पंद्रह सौ दे दिया तो, तो पंद्रह सौ पूरा टैक्सेबल, हजार रुपए की फिर छूट नहीं मिलेगी। यहां पर इस केस के अंदर वो डिसीजन आ चुका है, तो अब एज इट इज ये हर जगह अप्लाई होगा। अदर फैमिली मेंबर है तो क्या करना है भैया, तो actual amount Paid by employer, employer जितना एक्चुअल अमाउंट दे रहा है फुली एग्जम्प्ट नहीं, <clears throat> फुली टैक्सेबल। अब इसके, इसके अंदर एक चीज और होती है, एजुकेशन फैसिलिटी कहाँ प्रोवाइड की जा रही है। अगर ये एम्प्लॉय की खुद की स्कूल है, मान लेते हैं डीपीएस है, दिल्ली पब्लिक स्कूल, वो अपने जो वहाँ पर काम करने वाले स्टाफ है उनके बच्चों को एजुकेशन फैसिलिटी है, उनके फैमिली मेम्बर को दे रहा है। यानी कि अगर एम्प्लॉयर की, कंपनी की खुद की एजुकेशन फैसिलिटी है, उसका एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है, तो उसमें वह फीस मानी जाएगी जो आसपास के स्कूल की होती है, उसके जैसी दूसरी स्कूल की जो फीस है वो मानी जाएगी। या किसी और स्कूल में पैसा पे कर रहे हैं तो जितना पैसा पे कर रहे हैं वो एजुकेशन फैसिलिटी माना जाएगा, ओके, परक्यूजिट माना जाएगा। तो ये था एजुकेशन फैसिलिटी के ऊपर। चलिए हम आगे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर सिक्स की ओर। ये हटा देता हूँ, नोट करना है तो पॉज करके कर सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। अब कोई बच्चा बोलेगा सर आप ये हमको चलो ये करवा तो रहे हैं, नियम सारे रूल्स एंड रेगुलेशन तो लिखा रहे हैं, इनकी प्रैक्टिस, इनकी प्रैक्टिस बेटा यहाँ पर यूट्यूब पे पॉसिबल नहीं है। आ, उसके लिए आपको मेरे से लाइव जुड़ना पड़ेगा और वो हमारी ऐप पे लाइव क्लासेस आती है, बट वहाँ फ्री नहीं है, पेड क्लासेस है। बट अभी अगर आप वहाँ पर लेते हैं ना, नवरात्रि चल रही है अभी, तो वहाँ पर आपको 40% डिस्काउंट मिल जाएगा अप टू रुपीज़ ग्यारह सौ। income tax के बैच में आपको ग्यारह सौ रुपये की छूट मिल जाएगी। 3500 का कोर्स है, ग्यारह सौ रुपये छूट मिल जाएगी। आप देख लो आप कितना बच गया, चौबीस सौ रुपये में मिल जाएगा आपको। ये वन टाइम पे है, वन टाइम मतलब एक बार पे करना है, मस्ती से साल भर पढ़ो, ओके ठीक। चलिए वहाँ पर प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी होते हैं और डिटेल में, ठीक। अगर किसी को लेना हो तो, अगर कोई यूट्यूब पे ये देखना चाहता है तो मोस्ट वेलकम, यहाँ पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट आता है फिर आपका interest free loan at concessional rate, six number, interest free loan, और या तो फ्री में कोई लोन दिया जा रहा है, फ्री लोन और लोन एट कंसेशनल रेट। ये क्या है मैं बताता हूं आपको। देखो, अगर कोई एम्प्लॉयर यानी कि कंपनी अपने एम्प्लॉय को ऐसा लोन दे रही है जिसके ऊपर इंटरेस्ट लगना नहीं है, इंटरेस्ट नहीं ले रही, ले जा तू तो अपना ही एम्प्लॉय है, ले जा फ्री, ओके, ऐसा कैसे चलेगा? हाँ दो आप, लेकिन उसके ऊपर वो जितना भी इंटरेस्ट का अमाउंट होगा उसको टैक्स मान करके उसके ऊपर, उस इंटरेस्ट जितना पे नहीं किया है एम्प्लॉय ने, वो एम्प्लॉय की एक तरीके से इनकम मान के उसको सैलरी में ऐड कर दिया जाएगा, परक्यूजिट मान लिया जाएगा। या फिर कंसेशनल रेट, मार्केट में 12% रेट चल रही है, एम्प्लॉय को 6% रेट पे इंटरेस्ट दे दिया, आ, लोन दे दिया। तो अब इन दोनों केसेस में क्या होगा, तो हमें देखना पड़ेगा लोन का अमाउंट कितना है। सबसे पहले लोन अमाउंट, अगर लोन का अमाउंट बीस हजार रुपए से अधिक नहीं है, up to rupees twenty thousand, only बीस हजार रुपए है, तो परक्यूजिट की वैल्यू निल। बीस हजार रुपए तक का लोन फ्री में या कम रेट पर दे सकते हो, इंटरेस्ट रेट पर। या फिर आपने जो लोन दिया है वो लोन है तो बीस हजार रुपए से ज्यादा का, more than twenty thousand rupees, बीस हजार रुपए से ज्यादा का लोन है, बट लोन देने का कारण क्या है? फर्स्ट, कोई गंभीर बीमारी है, और ये बीमारियाँ लिखी हुई है रूल नंबर थ्री ए के अंदर, income tax के अंदर रूल नंबर एक थ्री ए, उसमें कुछ डिजीज है, बीमारियाँ हैं, जैसे कि एड्स, कैंसर, ऐसी कोई गंभीर बीमारी हो गई है एम्प्लॉय क्या उसके फैमिली मेंबर को, और जिस वजह से कंपनी का भी फर्ज बनता है मानवता के कारण वो उसको फ्री में या इंटरेस्ट फ्री लोन दिया जा रहा है। तो इस केस में परक्यूजिट की वैल्यू क्या होगी? निल, क्योंकि बीमारी का इलाज कराने के लिए लोन दिया है, निल, जीरो, ओके। पर इसके अलावा कोई अदर रीजन है, अदर रीजन है और बीस हजार से ज्यादा का लोन दे रहे हो, तो जो SBI, State Bank of India interest charge करता है उसी तरीके के लोन पर वही इंटरेस्ट रेट एम्प्लॉय के लिए मानी जाएगी और उसके ऊपर जो है उसको परक्यूजिट मान के सैलरी में ऐड करके उसके ऊपर टैक्स लगाया जाएगा। तो ये हो गया आपका इंटरेस्ट फ्री लोन और loan rate at concessional rate. ये पॉइंट नंबर सिक्स हो गया। आगे चलते हैं सेवंथ पर। सेवंथ नंबर है लंच और रिफ्रेशमेंट फैसिलिटी। लंच का मतलब तो खाना हो गया, रिफ्रेशमेंट मतलब नाश्ता, चाय पानी। अगर कोई एम्प्लॉयर यानी कि कंपनी अपने एम्प्लॉयज को लंच या रिफ्रेशमेंट फैसिलिटी प्रोवाइड करा रही है, चाय नाश्ता दे रही है, तो हमें देखना पड़ेगा वो चाय नाश्ता कहां मिल रहा है उसको। During office time, office time में मिल रहा है या beyond office time, office time से beyond office time, office time के बाद में, मतलब जो वर्किंग आवर्स है उसमें दे रहे हो या उसके बाद में दे रहे हो, ऑफिस बाहर कहीं। तो अगर ड्यूरिंग ऑफिस टाइम दे रहे हो आप, तो उसके अंदर अगर आप ओनली रिफ्रेशमेंट दे रहे हो, यानी कि चाय पान करा रहे हो, चाय हो गया, नाश्ता हो गया, हल्का फुल्का आप दे रहे हो, तो ठीक है, ओके चलेगा, निल, कोई टैक्स नहीं लगेगा, उसको परक्यूजिट नहीं माना जाएगा, ये तो इतना तो चलता ही है, ठीक। लेकिन अगर आप उसको लंच फैसिलिटी प्रोवाइड करा रहे हो, ठीक है, नहीं ठीक है, इसमें तो पूरा ही है, रिफ्रेशमेंट हो या लंच हो कुछ भी हो, ड्यूरिंग ऑफिस टाइम में अगर आप उसको चाय दे रहे हो, नाश्ता दे रहे हो, यानी कि रिफ्रेशमेंट दे रहे हो, सॉरी, तो तो नील, ठीक है, चाय नाश्ता तो क्या है, नील है, उस पर आपको परक्यूजिट की वैल्यू नहीं माना जाएगा। लेकिन आप उसको भोजन यानी कि फूड की फैसिलिटी प्रोवाइड करा रहे हो, फूड भोजन प्रोवाइड करा रहे हो आप, तो ये भोजन जो है ये एग्जम्प्ट है अप टू रुपीज फिफ्टी पर मील या पर थाली, ठीक है, पचास रुपए तक तो करा सकते हो, पचास रुपए तक का भोजन आप प्रोवाइड करा सकते हो, उससे ज़्यादा का करा रहे हो तो वो एम्प्लॉय का परक्यूजिट माना जाएगा। और बियॉन्ड ऑफिस टाइम करा रहे हो तो fully taxable, fully taxable. Beyond office time में क्या हो जाएगा, फुली टैक्सेबल, यानी कि आप उस अपने एम्प्लॉय को जो है एम्प्लॉयर बड़ी पार्टी दे रहा है, दारू वारू पिला रहा है, उसको मजे करवा रहा है, फुली टैक्सेबल। हाँ, ऑफिस में दे रहे हो आप, चाय नाश्ता है तो परक्यूजिट नहीं माना जाएगा, खाना भी ऑफिस टाइम में ही दे रहे हो तो पचास रुपये तक छूट मिलेगी उसकी। ओके, तो ये हो गया आपका लंच या रिफ्रेशमेंट। ये पॉइंट नंबर हो गया आपका सेवेंथ, सॉरी लिखा नहीं था मैंने, सेवेंथ। फिर आता आपका पॉइंट नंबर एट, गिफ्ट। गिफ्ट दे रहा है एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को, तो दो तरीके से गिफ्ट दिए जा सकते हैं। एक दिए जा रहे हैं सेरेमोनियल, है ना, ceremonial, C E R O gift, रीति रिवाज।